प्रलाद प्रलाद जानता था उसके पता अधर्मी है अधर्मी असुर हिरन निकशुकु ने जब सुना कि उसका पुत्र प्रलाद नारायन का भक्त है तो उसने प्रलाद को ही मारने के आनेक प्रयास किये गूँ प्रलाद ने हार नहीं माई उसने सहायता के लिए नारायन को पुका रहे है हे नारायन अब अपने भक्त के भक्ती की लाज़ितने आपको आना ही होगा नारायन नरसी हैं अफ्तार में वहाँ पे आया अर्चन वो जानते थे कि हिरन्यकशिपु प्रलाद के पिता है वो जानते थे फिर भी हिरन्यकशिपु का संहार किया अधर्म के विरुद्ध धर्म का साति प्रलाद का साति पार देखा जाए तो प्रलाद अपने पिता से बल और आयो दोनों में छोटा थे तब भी नारायन ने उसी का साथ दिया क्यूं क्यूंकि प्रलाद ने धर्म का साथ निभाया और धर्म के लिए वो स्वयम अपने पिता के विरुद्ध खड़े होने के लिए भी सज्ज था य और सबसे बड़ी बात प्रलाद सही था अर्जु और इसलिए नारायन ने उसका साथ दिया अर्जुन बस सोचू, यदि प्रलाद ये कहता कि जो मेरा विरोध कर रहे हैं, जो मेरे नारायन का विरोध कर रहे हैं, वो मेरे पिता है, तो मुझे उनसे नहीं लड़ना चाहिए, मैं उनसे नहीं लड़ सकता तो क्या होता? समस्तत त्रिलोग को कश्ट भोगने पड़ते पार्थ, उस नन्ने से बालक ने भी संबंद नहीं धर्म को चुड़, और इसलिए नारायन ने उसका साथ निभाय, प्रलाद की रक्षा की और अंत किया उसके पिता इरन्यकशिपूख, उसी प्रकार आज यहां, इस खशन, इस असरण भूमी में मैं तुम्हारे साथ हूँ पार्थ, और मैं तुम्हारा अवाहन करता, गांडिव उठाओ और युद्ध लड़ो पार्थ, यही धर्म का और कर्म का नियम, माधा, आप जो कुछ भी कह रहे हैं, वो मैं समझ रहा हूँ, परंतु नजाने क्यों मेरा रिदय नहीं मान रहा है, आप जो कुछ भी कह रहा है, वो मेरे बुद्धी तक पहुच रहा है, परंतु वो मेरे रिदय में नहीं उतर रहा, इन्दू बात तो तभी समझ में आती है पार्थ जब वो रिधाय में उतरते हैं तुम संसार में भाकी सारे उधारन भी देख सकते हैं स्वयम नारायन के राम अवतार को देखो उनके जीवन में अनेक ऐसे प्रसंग आये जहां उन्होंने देखा अपनों को ही अपनों के समक्ष खड़े होते हुए और उन्होंने साथ दिया केवल धर्म का पार्थ किसी विशेश व्यक्ति का नहीं बाली और सुग्री इन दो भाईयों का उधारन देखो पार्थ बाली जो कुरूर था अधर्मी था और सुग्रीव जो धर्म परायन था और नैतिक था बाली ने सुग्रीव से चल किया अधर्म से उसका राज्य छीन लिया जब भगवान राम को ये बात पता चली तो उन्होंने सुग्रीव का साथ दिया सुगरीव तुम्हें धर्म बास करता है और इसलिए तुम्हारे भाई बाली के साथ इस युद्ध में मैं तुम्हारा साथ हूँ बस इस हार को पहन जो ताके मैं तुम्हें पहचान सकूँ राम ने बाली का बत करके सुक्रीव को पुना राजा बनाया पर तुम्हातर नारायन के राम अवतार के दोरा कुम करन भी था जिसने सब कुछ जानते हुए अपने भाई रावन का साथ दिया और थात अपनोंका ही साथ दिया नमाधान और क्या उसने उचित किया पार स्मरन रखो कुम्भकरन और विभीशन दोनो रावन के भाई थे दोनों की सोच एक थी दोनों जानते थे सीता हरंकर के रावन ने उचित कर्म नहीं किया दोनों राम रावन इस युद्ध के विरुध थे अंततह दोनों ने अपनी अपनी सोच के अनुसार अपना अपना चाया कर लिया विभिशन क्यूं मेरे भोजन में विवधान डाल रहे हो राम रावन का युद्ध होने को है ब्राता, आप जानते हैं, ब्राता रावन गलत है, इसलिए मेरा निवेदन है आपसे कि आप इस युद्ध में भाग मत लिजिए, कदाचित, फिर यह युद्ध ही टल जाए, तुमारा कथन तो सत्य है, किन्तु मैं विवश हूँ ब्राता रावन ने देवी सीता का हरन किया है, इससे बड़ा पाप और क्या होगा, ऐसी पवित्र देवी पर वासना की मलिन द्रिष्टी डाली है यहां प्रश्ण उचित और अनुचित का नहीं है, प्रश्ण है ब्राता रावन को मेरे दियोवे वचन का, चाहे जो भी परिडाम हो, मैं उन्ही के ओर से लड़ूगा, रावन ही मेरा राजा होगा, और राम कान्त मेरा लक्ष है श्री राम, कृप्या करके मुझे शरण दे, मैं ब्राता रावन का और साथ नहीं दे सकता, मैं केवल आपका साथ दूगा, क्योंकि आप सही हैं, मुझे शरण दे प्रभू, मुझे अच्छा लगा वे भिश्ण, कि तुम मेरा ना सही, सही का साथ दे रहे हैं, तुम्हारे स्कृत्य के लिए संसार तुम्हे युगो युगो तक स्मरें रखेगा, आने वाले समय में तुम पूझनियम आने जाओगे, और आज तुम धर्म का साथ दे रहे हो, इसलिए मैं तुम्हारा साथ दूगा, अब तुम ही बताओ अर्चन, कुम्भकरण को समझाने के उचित कर्म किया, नहीं न, उसने अने एक जीवू का विनाश किया, साथ ही स्वयम भी मर गया, और दूसरी और था विभीष, जिसने धर्म का साथ निभार, जिसने धर्म के लिए अपनों को त्याग दिया पार दे, जो उचित है, उसके लिए वो स्वयम अपने भाई प्रायन का राम अफ्तार उसके साथ था याने एक बार हो चुका है पार्थ और आज फिर हो रहा है अपने ही आज अपनों के साथ लड़ रहे हैं अपने विवेक को जागरत करो पार्थ और देखो तुमारे समक्ष क्या है अपने पिताम अभीश्म को देखो गुरुद्रोन को देखो कहीं न कहीं ये जूटे धर्म से बंधे हैं पार्थ इन्हें देख के इनमें तुम्हें बाली ही हिरन्य कशिपू कुम्बकरण की 26 पश्ट्रूप से नहीं दिखते अधर्म की छवी नहीं दिख रही पार्थ इनमें और उनमें कोई अंतर नहीं तुम केवल एक बार इन्हें भाई प्रियजनों की दृष्टी से मत देखो गुरू जनों की दृष्टी से मत देखो केवल देखो थर्म के दृष्टी कौन से मादम आप जो कह रहे है मैं वो समझ रहा हूं परन्तों ये कार्या मेरे लिए अत्यांते कठेने प्रेलाथ सुख्रीव विविशन जैसे दहर्य मुझ में क्यों नहीं आ पा रहा है मैंने कहा था आत्मा अमर है बस तुम इससे समझ नहीं पाए भात मुझे एक बात बताओ नारायन ने अनेक रूप धारण किये अनेक अफ्तार लिए नरसियं अफ्तार राम अफ्तार किन्तु इन सभी अफ्तारों में क्या उनकी आत्मा बत लिए इन सभी रूपों में भी वो एक ही थे न पार्थ यही प्रमान है कि ये दे ये नश्वर है पार्थ किन्तु आत्मा इसका कभी अंत नहीं हो सकता पार्थ अपना धनुश उठाओ बार्थ चला युद्ध करो तुम अपनों के साथ युद्द नहीं कर रहे हो पार्थ तुम केवल तुम्हारे अपनों को इस अधर्म के जीवन से मुक्त कर रहे हो बस अपने विवेक को जगाओ पार्थ इस भावना को त्याग दो इस भै को त्याग दो धर्म के पत पर दुख कैसा पार्थ अब कांडे उठाओ और युद लड़ो पार्थ क्रश्न सही कह रहा है अर्जुद धनों शुठाओ झाल धन्ड़किया लोग पार्थ थे प्लुद धन्ड़कियां क्रीज क्रीज वाल को गवाँ झाल झाल